आज की वीडियो में दोस्तों हम यह जानेंगे बरसात के मौसम में गुलाब के पौधे पर ज़्यादा फूल कैसे पाएँ। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज मैं आपको कुछ ऐसे Fertilizer बताऊंगा जिनसे आपके गुलाब के पौधे फूलों से भरे रहेंगे। तो चलिए दोस्तों फिर वीडियो की शुरुआत किए देते हैं। बरसात के मौसम में गुलाब के पौधे पर फूल पाने का सबसे आसान तरीका आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों सामने जो कि कुछ फूल आप देख पा रहे हैं पौधे पर, देखिए कुछ बड्स भी निकले हुए हैं, कुछ फूल खिल चुके हैं और कुछ खिलने वाले हैं। और देखिए इनकी जो ग्रोथ चल रही है, ग्रोथ काफ़ी हैवी चल रही है। और ये मैंने एक छोटे से पॉट में लगाया हुआ है गुलाब का पौधा। और उससे भी अलावा मैं आपको दिखाना चाहूँगा इस पर जो बड्स आया हुआ है, देखिए वो भी एक दो दिन में खिल ही जाएगा। तो यदि आप भी चाहते हैं बरसात के मौसम में गुलाब के पौधे से ज़्यादा फूल पाना तो आप आसानी से पा सकते हैं। आपको बस इसमें कुछ ऐसे Fertilizer देने होंगे जिससे कि आपके गुलाब के पौधे फूलों से भरे रहें। तो वो कौन से Fertilizer हैं और किस तरह से दिए जाते हैं, तो चलिए दोस्तों मैं उन्हें भी बताऊंगा। उससे पहले मैं आपसे कहना चाहूँ, आप हमारे channel पर पहली बार आए हैं तो आपसे निवेदन है कि आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको सही जानकारी मिल पाए। इसके अलावा मैं आपसे बताना चाहूँगा गुलाब के पौधे के लिए सबसे ज़रूरी होती है सॉइल मीडिया। सॉइल मीडिया को हम अच्छे से मेंटेन कर लेते हैं तो हमारे गुलाब के पौधे पर फूल ज़्यादा आने लगते हैं। और इसके अलावा भी आपको बताना चाहूँगा गुलाब के पौधे को पानी कितना देना चाहिए और किस टाइम में देना चाहिए। गुलाब के पौधे में पानी आप सुबह या शाम को ही दे सकते हैं। यदि आपने दोपहर में गुलाब के पौधे में पानी डाल दिया तो यदि गमले में पानी भरा हुआ है तो पौधे की रूट है जो कि गलने के ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। तो ये हमें विशेष ध्यान रखना है, गुलाब के पौधे पर ज़्यादा पानी की हमें ज़रूरत नहीं होती है। बरसात तो चली रही है तो बरसात के मौसम में जो कि पॉट में ड्रेनेज होल होते हैं उन्हें आप खोल के रखिएगा ताकि ओवर वाटरिंग हो जाए तो वो नीचे की तरफ से निकल पाए। तो यहाँ पर भी दोस्तों आपको ऐसी सावधानी रखनी है, तभी आप अपने गुलाब के पौधे से ज़्यादा फूल प्राप्त कर पाएंगे। बरसात के मौसम में जिन पौधों पर ग्रोथ ग्रोथ तो चल रही है पर लेकिन वो फूल नहीं दे पा रहे हैं, तो इनके लिए आप बहुत ही परेशान हैं, तो आपकी यह परेशानी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। बस आपको एक छोटा सा काम करना होगा। काम कौन सा है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको यह भी बताऊंगा गुलाब के पौधे के लिए उतनी धूप की ज़रूरत होती है जितना इस पानी को सोखने की ज़रूरत होती है इसकी मीडिया को, तो उतनी ही इस गुलाब के पौधे को धूप की ज़रूरत होती है। यदि गुलाब के पौधे पर धूप नहीं आएगी तो हमारा गुलाब का पौधा उतनी हमें फूल नहीं दे पाएगा, ना ही हमारे पौधे पर एक भी कलियाँ बनेगी। ये विशेष ध्यान रखिए। और यदि आपने खंगर में गुलाब का पौधा लगाया हुआ है तो बहुत ही अच्छी बात है, उसमें तो ज़्यादा फूल आते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये जो सामने आप देख पा रहे हैं ये मैंने 200 ग्राम Banana Peel Fertilizer लिया हुआ है। इसमें मूल्य तत्व पाए जाते हैं तो गुलाब के पौधे के लिए सबसे ज़रूरी है। इसके अलावा जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, ये मैंने वर्मी कंपोस्ट लिया हुआ है, ये केंचुओं की बनी हुई खाद है। तो इस वर्मी कंपोस्ट खाद को मैं इस जो Banana Peel Fertilizer लिया हुआ है, मैं उसके अंदर इसे डाले लेता हूँ। इसे डालने के बाद में मैं अच्छे से इसे हिला लूँगा। करीबन इसमें हम 30 ग्राम के करीब Banana Peel Fertilizer में से वर्मी कंपोस्ट को हम मिला लेंगे। अब इसे हम मिक्स किए लेते हैं ताकि हम अपने गुलाब के पौधे में अच्छे से दे सकें। तो चलिए फिर मैं इसे जल्दी से इसे मिक्स किए लेता हूँ और इसे हम अपने सभी प्लांटों में दे सकते हैं। जितने भी हमारे पास पौधे हैं उन सभी में आप इसे लगा सकते हैं। बरसात के मौसम में ये हमारे पौधे पर बहुत ही अच्छा अपडेट मिलता है। इससे हमारे पौधे पर इससे ज़्यादा फूल आना शुरू हो जाता है। तो ये देखिए दोस्तों, जो Banana Peel Fertilizer में मैंने उसे जो वर्मी कंपोस्ट डाला हुआ था उसे मैंने घोल कर तैयार कर दिया है। अब इसे हम अपने पौधे में डालते हैं। तो चलिए दोस्तों, फिर हम इस गुलाब के पौधे में इस Banana Peel Fertilizer को डाले देते हैं। कोई भी Fertilizer हम गुलाब के पौधे में डालें या और भी पौधों में डालें तो हमें आसान तरीके से ही डालना है, तो कोई जल्दबाजी नहीं करनी है। जल्दबाजी में हमारे पौधे पर उससे जो मूल्य पोषक तत्व हैं वो अच्छे से नहीं मिल पाते हैं। तो जब देखिए, जब भी कोई Fertilizer डालें आप अपने पौधे में तो आसान तरीके से डालें और चारों तरफ डालें, एक तरफ नहीं डालें, क्योंकि एक तरफ ही वो हो जाएगा तो हमारे पौधे को उतने मूल्य तत्व नहीं मिल पाएंगे। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। चैनल पर पहली बार आए हैं तो आपसे निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं किसी अन्यथा टॉपिक के साथ, किसी अन्यथा वीडियो के साथ। Thank you.